नमस्कार दोस्तो यॉर हेल्थ डॉक्टर में आपका फिर एक बार स्वागत हैं दोस्तो आप नहीं जानते हूंगे अध्रक के नौ सरदारी घरीलू है आज हम आपको बताने जा रहे हैं आप भी जानिए कि अध्रक की नौ घरीलू इलाज में काम आता है अधिकतर घरों में अध्रक का उप्योगतर है तरह किससे किया जाता है यह भोजन के एक महत्रपूरंग और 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 जजदी भी दोनों रूपों में अध्रक यह सौट का प्रयोग किया जाता है विशेज गुणों से भरपूरा द्रक का इस्तिमाल कई बड़ी चोटी बिमार्गियों में किया आएंक आले आद्रक के और भी कौन-कौन से घज़ी लूप आए होता है दोस्तों गीला वा सूखा दोनों प्रकार का अध्रक चाए में हैं उप्योग होता है परतीदिन सब्जिय का अध्रक का उप्योग करने से शरीर के होने वाले वात रोवोस nuevo को मुक्ती मिल सकती है है क इसलिए सौंट का भी बहुत इस्तमाल होता है। अध्रक का ताजा रस पीने से मूत्र संबंदी रोगों से निवारण मिलता है। अगला अध्रक एवं गुण मिलाकर मट्टे के साथ पीने से पीठ वक कमर दर्द में बहुत आराम मिलता है। 2. अगला, अध्रक का रध सहद में मिलाकर लेने से 6 रोग में फायदा होता है 2. अगला फायद, हिचकी चलने पर अध्रक का टुकड़ा मूमें रखकर चूसने से आराम मिलता है और हिचकी रूख जाती है अगला फायदा, अगर किसी व्यक्ति को खांसी के साथ कफ भी हो गया हूँ तो उसे रात को सोते समय दूद में अद्रक डाल कर उबाल कर पिलाएं यह प्रक्रिया करीब इन पंदरा दिन तक करें इससे सीने में जमा कफ हासानी से बाहरा निकल आएगा इससे रोगी को खांसी और कफ दोनों में आराम मिलता है इस बात का ध्यान रखे कि रोगी को अद्रक वाला दूद पिलाने के बाद पानी ना दे तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आज आपने अद्रक के घरील उफायदों के बारे में जाना यदि आपको आज की जानकारी पसंद आई हो तो आप इसको अधी सदिक लाइक और शेयर करना ना भूले और इसे तरह की वीडियोज देखने के लिए आप हमारे चैनलों को सब्सक्राइब करना ना भूले सब्सक्राइब करना आपको मुफत है धन्रब